हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका Padhle Commerce की सेवाओं में। और आज की क्लास में हम चैप्टर जो करने जा रहे हैं Statistics का, उसका नाम organisation and classificationofdata है। आपके पास जो किताब होगी उसके अंदर शायद इस चैप्टर का नाम classificationofdata लिखा हो सकता है सिर्फ, या फिर काफी सारी बुक्स में इस चैप्टर का नाम Organisation of data लिखा हुआ है। हमने इस चैप्टर को कंबाइन करके लिखा है क्योंकि दोनों ही चीजें इस चैप्टर का हिस्सा है, तो नाम को लेकर कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। अब इससे पहले जो चैप्टर था वो कलेक्शन ऑफ डेटा का था, इसमें भी डेटा का इस्तेमाल किया हुआ है। तो डेटा जो वर्ड है उसका मतलब भूलना नहीं है आपने। एक्चुअली Statistics वाली बुक में सारी गेम डेटा की है। डेटा का मतलब होता है इंफॉर्मेशन। इससे पहले वाले चैप्टर में इंफॉर्मेशन हम इकट्ठी करके लाए थे, इस वाले चैप्टर में जो इंफॉर्मेशन इकट्ठी करी है यानी कलेक्ट करी है जो इंफॉर्मेशन, उसको ऑर्गेनाइज करेंगे और क्लासीफाई करेंगे। अब ये दोनों आइटम होते क्या हैं, यहां से शुरुआत करते हैं। आपको समझना है तो आप, आप अपनी क्लास से स्टार्ट कर सकते हो। स्कूल में जो आपके टीचर हैं वो टीचर आपकी कॉपी चेक करते हैं। मान लो आपके एग्जाम की कॉपी चेक कर रहे हैं, पेपर चेक कर रहे हैं, आपके खटाखट खटाखट नंबर आपको दे रहे हैं। अब वो टीचर भी उस नंबर का रिकॉर्ड अपने पास रखता है, चाहे वो कंप्यूटर में रिकॉर्ड रखे, लैपटॉप में रखे या एक रजिस्टर में मेंटेन करे आपका रिकॉर्ड। तो उसमें स्टूडेंट वाइज स्टूडेंट का नाम लिखेगा और उसके कितने नंबर आए हैं वो नोट करेगा, नाम नंबर नाम नंबर ऐसे लिखेगा और रजिस्टर बनाएगा। तो दोस्तों उसने जो डेटा तुम्हारा उस पर नोट कर रखा है रजिस्टर पे, उसको बोलते हैं कि उसने आपका डेटा ऑर्गेनाइज किया हुआ है। ऑर्गेनाइज का मतलब पहचानने लायक डेटा हो जाए। जब तुम डेटा को पढ़ लोगे, पहचान लोगे, तब उसकी कंपैरिजन कर सकते हो। यानी तुम्हारा टीचर अब उस रजिस्टर को या लैपटॉप को देख के आसानी से बता सकता है कौन सा स्टूडेंट टॉपर है, कौन सा फेलियर है। भाई नंबर लिखे में बता देगा। तो Organisation of data का मतलब होता है डेटा को यानी नंबर्स को यानी इंफॉर्मेशन को इस तरीके से अरेंज करो कि तुम उससे कंपैरिजन कर सको। जैसे बता दिया टीचर ने नंबर देख के कि कौन आ, बेवकूफ है और कौन समझदार है, ठीक है, मतलब इन टर्म्स ऑफ नंबर की बात कर रहा हूं, दूसरी लाइफ स्किल्स की बात नहीं कर रहा। फिर अब कंपैरिजन हो सकती है और उस डेटा से कोई ना कोई रिजल्ट भी, कोई कॉन्क्लूजन भी निकाले जा सकते हैं, क्योंकि नंबर के बेसिस पे ही टीचर कॉन्क्लूजन निकालते हैं बेसिकली। जिसके ज्यादा नंबर होंगे टीचर बोल देगा वो इंटेलिजेंट है, जिसके कम नंबर है, बहुत कम नंबर है, जीरो नंबर है, उसको टीचर बोल सकता है डफर है। तो कॉन्क्लूजन भी निकल रहा है, ठीक है। ये तो हो गया Organisation of data. डेटा को इस हिसाब से अरेंज किया कि उसकी कंपैरिजन भी हो गई और उससे कोई ना कोई रिजल्ट भी निकल रहा है, मतलब तुम कुछ सोच भी सकते हो, कॉन्क्लूजन भी निकाल रहे हो स्टूडेंट्स के बारे में। आप देख रहे हो टीचर के लेवल पे सोच पा रहे हो आप लोग, ठीक है। दूसरा वर्ड भाई क्लासिफिकेशन क्या होता है?
तो इंफॉर्मेशन को इस तरीके से अरेंज करना कि उसके ग्रुप्स बन जाएं। ग्रुप्स, ग्रुप्स देखो टीचर कैसे बनाएगा, नंबर के बेसिस पे ना, वो बोलेगा जिन बच्चों के 90 से लेके 100 के बीच में नंबर है वो टॉपर्स हैं, जिन बच्चों के 70 से 90 के बीच में मार्क्स आए हैं वो एवरेज हैं, जिन बच्चों के 50 से 70 के बीच में नंबर आए हैं वो बिलो एवरेज बच्चे हैं, और जिनके लेस देन 50 हैं वो बच्चे थोड़े पढ़ाई में कमजोर हैं। ऐसे टीचर ग्रुपिंग कर सकता है ना, तो टीचर ने ऐसे डिवाइड कर दिया स्टूडेंट्स की कैटेगरी कर दी है। तो दोस्तों ऐसे कैटेगराइजेशन करना, ऐसे क्लासिफिकेशन करना होता है, मतलब डिवीजन करना, आप लोगों की डिवीजन कर देते हो, कैटेगरी बना देते हो, तो उसको ही बोलते हैं Classification of data, यानी अलग-अलग क्लास के अंदर डिवाइड कर दिया। अब स्कूल में भी अगर बात करें ना, आप इलेवेंथ क्लास में हो तो स्कूल ने भी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की क्लासिफिकेशन कर रखी है, पहली क्लास, दूसरी क्लास, तीसरी क्लास, चौथी क्लास, पांचवी क्लास, किस लिए कर रखी है? उसने डेटा को यानी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को उनकी फीचर्स के हिसाब से क्लासीफाई किया हुआ है। फीचर्स कैसे? उम्र के हिसाब से कर दिया, उम्र भी एक फीचर है। लेवल ऑफ थॉट के हिसाब से, मतलब कितना बच्चा समझ सकता है उसके हिसाब से क्लासीफाई कर रखा है। छोटा बच्चा कम समझ सकता है तो पहली क्लास में, उसने समझदारी का एक लेवल क्रॉस करेगा तो दूसरी क्लास में आ जाएगा, फिर पेपर पास करेगा तीसरी में आ जाएगा, ऐसे करता करता ग्यारहवीं बारहवीं में पहुंच जाएगा। तो किसी भी चीज को उसकी फीचर्स के हिसाब से क्लासीफाई करना क्लासिफिकेशन होता है। अब क्लासीफाई शब्द अगर आप यूज नहीं करना चाहते तो डिवीजन वर्ड यूज कर सकते हो, ग्रुपिंग वर्ड यूज कर सकते हो, किसी की भी ग्रुपिंग करना। अब बदमाश लड़कों का ग्रुप अलग होता है, पढ़े लिखे लड़कों का ग्रुप अलग होता है, नॉटी बच्चों का ग्रुप अलग होता है, ऐसे कर सकते हो, ठीक है ना। तो देखो एक आसान शब्द में आपको ऐसे एक एग्जांपल लेके बताता हूं। मान लो क्लास 11th के अंदर 40 बच्चे पढ़ते हैं। अब आप इन 40 बच्चों का वेट पता करने गए हो, किस बच्चे में कितना वजन है, तो मतलब एक डेटा इकट्ठा करने गए हो। एग्जाम्पल के तौर पे यार ऐसे ही होते हैं स्टैट्स में एग्जाम्पल, वेट पता करने गए हो, हाइट पता करने गए हो, ये नहीं पता करने जा रहे किस बच्चे की जेब में कितना माल है, समझ रहे हो। तो मतलब किसकी कितनी इनकम है ये कहना चाहता हूं, माल का मतलब कुछ और मत समझना, ठीक है। 40 बच्चे हैं तो ए का वेट 40 किलो है, बी का वेट 41 केजी है, सी का वेट 55 केजी है, डी का वेट 60 केजी है, ई का वेट 45 केजी है। ऐसे करके तुमने 40 बच्चों का वेट, ये ए बी सी डी बच्चों के नाम है, ठीक है, तो बहुत सारे बच्चों का वेट पता कर लिया। तो जब दोस्तों आपने पता करके ये पेपर में नोट करके अपने सामने रखा है ना, this is called organisation of data. आपने डेटा को अरेंज कर लिया है। अब आप ये बता सकते हो, कंक्लूजन निकाल सकते हो कौन ओवरवेट है, कौन अंडरवेट है, कौन नॉर्मल वेट वाला बच्चा है, है ना। तो यहां से कंपैरिजन इजी हो सकती है, कोई ना कोई कंक्लूजन निकल सकता है। लेकिन अगर आप डेटा को इस तरीके से क्लासीफाई कर लो कि 40 किलो से लेकर 45 किलो के बीच में जिन बच्चों का वेट है उनके नंबर्स, यानी 10 बच्चे ऐसे हैं जिनका 40 से 45 किलो के बीच में वजन है, और 45 से लेके 50 के बीच में 20 बच्चों का वजन है, और 50 से लेके 55 के बीच में पांच बच्चों का वजन है, 55 से लेकर 60 के बीच में दो बच्चों का वजन है, और 60 से लेकर 65 के बीच में तीन बच्चों का वजन है। ये मैंने अपनी मर्जी से कोई भी वैल्यू लिख दी है। तो दोस्तों ये जो कर रहे हो ना तुम, ये क्लास बना रहे हो, ग्रुप्स बना रहे हो, 40 से 45 किलो के बच्चों का ग्रुप, 45 से 50 किलो के बच्चों का ग्रुप, ये ग्रुपिंग जो की है दिस इज कॉल्ड क्लासिफिकेशन। यही सीखना है आज की क्लास में। जब डेटा को तुम क्लासिफाई कर देते हो तो उसको देखना आसान हो जाता है। ऐसे लिखे रहोगे नंबर में धर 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 तो थोड़ा मुश्किल सा होगा, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन का जस्ट अगला ही नाम, मतलब अगला ही काम ऑर्गेनाइजेशन के बाद डेटा को क्लासीफाई करना होता है। अब आ जाते हैं डेफिनेशन पे। एग्जाम में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा पूछ ले तो सर क्या लिखो, क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा पूछे तो क्या लिखो, डेफिनेशन पूछ ली तो देखो क्या लिखेंगे। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा का मतलब डेटा को इस तरीके से अरेंज करना, किस तरीके से देख लो। It refers to the arrangement of figures, figures का मतलब डेटा ही होता है। इन सच अ वे दैट, इस तरीके से कि कंपैरिजन बिकम्स इजी, ताकि तुलना आसान हो जाए, and conclusions can be drawn, ताकि कंक्लूजन निकाले जा सके। ये ड्रॉन यहां पर जो वर्ड लिखा है English का ही है, इसका मतलब निष्कर्ष निकाला जाना है, ठीक है। और ग्रुपिंग्स कर दो डेटा की तो वो क्लासिफिकेशन है। मैं सामने से हट जाता हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा क्या हुआ, तो क्या लिखा है, it is a process of arranging things in groups. Things बोलो या डिजिट्स बोलो या नंबर्स बोलो या डेटा बोलो, किसी भी चीज को ग्रुप्स में अरेंज करना क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है जी। ग्रुप्स बोलो या क्लासेस बोल लो, क्लासेस बोल लो, कैटेगरी बोल लो, डिवीजन बोल लो, किसी भी तरीके से डिवाइड करना है ना। और अकॉर्डिंग टू देयर फीचर्स, उनकी फीचर्स के हिसाब से, पहली क्लास के बच्चों की फीचर्स अलग है, दसवीं के बच्चों के फीचर्स अलग है, तो उस हिसाब से स्कूल डिवाइड करता है ना नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, यानी कौन कौन सी क्लास में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो यहां पर ऑर्गेनाइजेशन क्लासिफिकेशन का कॉन्सेप्ट खत्म होता है। अगला कॉन्सेप्ट आपके सामने कि क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा किस बेसिस पर हो सकती है, कौन से बेसिस है, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आ सकता है। यानी जब भी हम डेटा, कोई भी डेटा हो गया पूरी दुनिया का, उसको चार चीजों के हिसाब से हम डिवाइड कर सकते हैं, यानी चार चीजों के हिसाब से क्लासिफाई कर सकते हैं। तो चार चीजें ये लिखी, ज्योग्राफी के हिसाब से, क्रोनोलॉजी के हिसाब से, क्वालिटी के हिसाब से और क्वांटिटी के हिसाब से। नहीं समझ आ रहा तो अब समझा देता हूं। अगर हम डेटा को इलाका वाइज यानी लोकेशन के हिसाब से डिवाइड करेंगे, क्लासिफाई करेंगे, तो ऐसी क्लासिफिकेशन को बोलेंगे ज्योग्राफिकल क्लासिफिकेशन, ज्योग्राफिकल। और दोस्तों इस वाली क्लासिफिकेशन को स्पेशियल क्लासिफिकेशन भी बोलते हैं, ठीक है ना, स्पेस के हिसाब से, मतलब लोकेशन के हिसाब से। तो classification on the basis of location, अब ये क्या बोल रहा हूं मैं यार, समझ आ रहा नहीं आ रहा, समझाता हूं भी। On the basis of location is called geographical classification. जैसे कि आपने डेटा इकट्ठा किया कि इंडिया में लिटरेसी रेट क्या है, यानी पढ़े लिखों की परसेंटेज क्या है, तो ठीक है, इकट्ठा कर लिया। अब आप लोकेशन वाइज अगर उसकी क्लासिफिकेशन करने लगे, जैसे कि बोलो केरल में सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोगों की परसेंटेज है, हिमाचल में दूसरे नंबर पे है, तो ये जो क्लासिफिकेशन कर रहे हो आप इलाके वाइज कर रहे हो, तो इस क्लासिफिकेशन को बोलेंगे ज्योग्राफिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है। अब क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पहले क्रोनोलॉजी का नाम समझो। किसी भी चीज को टाइम के हिसाब से लिखते हैं तो बोलते हैं क्रोनोलॉजी हो रही है वहां पर, ठीक है। तो क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन ऐसी क्लासिफिकेशन होती है जो टाइम के हिसाब से होती है। तो classification on the basis of time period, on the basis of time period या फिर सिर्फ टाइम लिख दो, ऐसे बोल सकते हो आप। जमाना, पिछले जमाने में लोग ऐसे होते थे, इस जमाने में लोग ऐसे होते हैं, तो टाइम ही हो गया। जनसंख्या की बात कर सकते हो आ, कि सबसे पहले जब जनसंख्या देश की कैलकुलेट हुई तो वो ईयर था 1872, वो प्रोग्राम फेल हो गया था। ऑफिशियल लेवल पे सेंसस यानी पॉपुलेशन की काउंटिंग पहली बार हुई थी 1881 में। तो 1881 में पॉपुलेशन कितनी थी, फिर 10 साल बाद कैलकुलेट होती है ये। 1891 में कितनी थी, 1901 में कितनी थी, 2001 में कितनी थी, 2011 में कितनी थी, 2021 में कितनी थी। तो ये टाइम के हिसाब से आप पॉपुलेशन का डेटा इकट्ठा कर रहे हो ना, और क्लासीफाई कर रहे हो कि पहले इतनी, फिर इतनी, फिर इतनी, फिर इतनी, फिर इतनी, बढ़ती जा रही है पॉपुलेशन देश की। तो ये क्लासिफिकेशन जो आपने की है टाइम के हिसाब से, इसको बोलते हैं क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। फिर एक होती है क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन, ऐसी क्वालिफिकेशन क्लासिफिकेशन जो इंसान की क्वालिटी से हो। जैसे कि आप अपनी क्लास में कर, अपने दोस्तों की क्लासिफिकेशन कर सकते हो क्वालिटी के हिसाब से। क्वालिटी का मतलब होता है कौन कितना ईमानदार है, कौन बेईमान है, कौन दगाबाज है, कौन धोखेबाज है, कौन प्यारा है, कौन प्यारा नहीं है, ऐसी चीजें। कौन ब्यूटीफुल है, ठीक है ना, किसी की ब्यूटी के हिसाब से, आ, किसी की ईमानदारी के हिसाब से लोगों को डिवाइड करना। जैसे कि बोलते हैं आ, कि अब मैं क्या बोलूं कौन से स्टेट के बारे में, इंडिया के सारे ही लोग बहुत बढ़िया और अच्छे होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे बोलूं, हाँ, गुजरात के बारे में, गुजरात के ज़्यादातर लोग व्यापारी होते हैं, ट्रेडर्स होते हैं, तो फीचर है उनकी ट्रेडिंग के हिसाब से, क्वालिटी है उनकी, बिजनेसमैन होते हैं। नंबर नहीं बोल रहा ना यहाँ पे कोई, मैं यहाँ पे तो ये हो गई एक तरीके से फीचर के हिसाब से, ठीक है ना। अब आप बोलोगे प्लेस भी आ गया तो एक ही क्लासिफिकेशन में दो चीजें भी आ सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन, ज्यादातर क्लासिफिकेशन यही होती है, नंबर के हिसाब से जो क्लासिफिकेशन होती है ना, जिस चीज में नंबर आ गए वो क्लासिफिकेशन क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन होती है। अब हर एक में नंबर आता है, तुम बोलोगे हाँ तो हर चीज में दो दो क्लासिफिकेशन मिक्स भी हो सकती है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। जैसे बोलूं कि केरल में 99% लोग पढ़े लिखे हैं, तो यहां पर नंबर भी आ गया और इलाका भी आ गया, तो ये ज्योग्राफिकल क्लासिफिकेशन भी हो गई और न्यूमेरिकल क्लासिफिकेशन यानी क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन भी हो गई। तो classification on the basis of number, On the basis of number quantitative classification होती है। तो ये टॉपिक यहां पर खत्म होता है। अगला टॉपिक वेरिएबल अपने आप में एक अलग चीज है। देखो वैसे तो वेरिएबल की बात करूं तो मैथ्स में बहुत बार तुम ये वर्ड सुनते ही आए हो, एक्स वेरिएबल, वाई वेरिएबल। दसवीं क्लास में लीनियर इक्वेशन पढ़ी थी विद टू वेरिएबल, वन वेरिएबल, ऐसे पढ़ रखी है तुमने। वेरिएबल भाई वो चीज होती है जिसको हम न्यूमेरिकली एक्सप्रेस कर सकते हैं, कोई भी चीज जिसको हम न्यूमेरिकली एक्सप्रेस कर सकते हैं। और ये वर्ड किससे बना है? वेरिएबल वर्ड बना है वेरी से, V A R Y. Vary का मतलब होता है चेंजेबल। तो ऐसी वैल्यू जिसको हम न्यूमेरिकली एक्सप्रेस कर सकते हैं और उसकी वैल्यू बदलती भी रहे, उसको बोलते हैं वेरिएबल। जैसे कि मैं बोलूं आपकी खूबसूरती, ये वेरिएबल नहीं है। इसमें क्या बोलूं मैं कि 10 किलो खूबसूरत हो, 15 किलो खूबसूरत हो, न्यूमेरिकली एक्सप्रेस नहीं होती खूबसूरती। बेईमानी, ईमानदारी न्यूमेरिकली एक्सप्रेस नहीं होती। जिन आपकी हाइट है, आपका वेट है, आपकी क्लास में कितने नंबर आए, ये सब चीजें वेरिएबल है क्योंकि उसको न्यूमेरिकल नंबर में हम एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ऐसा कोई भी फिनोमेना जिसको न्यूमेरिकली एक्सप्रेस किया जा सकता है वो सब चीजें वेरिएबल होते हैं। और जिनको नंबर में एक्सप्रेस नहीं किया जाता वो सब चीजें होती हैं एट्रीब्यूट्स। ध्यान रखना, एट्रीब्यूट्स नाम का शब्द आ सकता है। एट्रीब्यूट्स का मतलब तुम क्वालिटी मान लो किसी की खूबसूरती, और या पहले बताया था ऑनेस्टी, ये सब चीजें, ठीक है। अब ये वेरिएबल की दो कैटेगरी हैं। वेरिएबल दो तरीके का होता है, एक होता है डिस्क्रीट वेरिएबल, एक होता है कॉन्टिन्यूअस वेरिएबल। देखो मैं बता रहा हूं, आपकी हाइट 5 फुट 2 इंच है, आपका वेट 50 किलो 400 ग्राम है। ये डेटा है ना, ये बदलता भी रहेगा वेट डेली या महीने में, हाइट भी बदलती रह सकती है, ठीक है ना। तो ये चीजें वेरिएबल है, हाइट भी और वेट भी, ठीक है। अभी और बात करते हैं, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 11वीं में। इसके बाद कौन सी क्लास में आ जाओगे? 12वीं में। क्लास भी बदलती रहती है। आपकी फैमिली में कितने लोग हैं? मान लो 5 लोग हैं, किसी दूसरे की फैमिली में 6 लोग हैं, ये भी एक डेटा है। दोस्तों ये वो वाला डेटा है जिसको हम एग्जैक्ट एक नंबर में एक्सप्रेस करेंगे, यानी एग्जैक्ट नंबर में, होल नंबर में एक्सप्रेस होगा। मैथ्स की बात मानो तो, यानी पॉइंट में नहीं आएगा। आप ये नहीं बोल सकते आप 11.1 क्लास में पढ़ते हो, 11.5 क्लास में पढ़ते हो, आप ये नहीं बोल सकते किसी की फैमिली में 5.5 मेंबर्स हैं, पूरा एक कंप्लीट नंबर होगा। तो कोई भी वेरिएबल जो कंप्लीट नंबर में एक्सप्रेस हो सकता हो उस वेरिएबल को बोलते हैं डिस्क्रीट वेरिएबल। डिस्क्रीट वेरिएबल वो वेरिएबल जो कंप्लीट नंबर में एक्सप्रेस होते हैं, और जो वेरिएबल पॉइंट में एक्सप्लेन हो सकते हैं, डेसिमल में एक्सप्लेन हो सकते हैं, यानी फ्रैक्शन में, अटे बटे में भी जो एक्सप्लेन हो सकते हैं, जैसे कि हाइट और वेट, वो सब वेरिएबल्स कॉन्टिन्यूअस वेरिएबल होते हैं। तो ये बहुत अहम कॉन्सेप्ट है, ज्यादातर बच्चों को समझ में नहीं आता। उम्मीद है तुम्हें समझ में आ गया होगा। अगर तुम्हें समझ में आ गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दो, क्योंकि वो प्रेस करने से आपसे कोई भी सीबीएसई की या स्कूल की एजुकेशन रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस नहीं हो सकती अगर आप वो कर दोगे। कोई दिक्कत, परेशानी, प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं सारी कमेंट पढ़ता हूं और आपका रिप्लाई वहीं करूंगा। वहां नहीं कर पाया तो आपकी प्रॉब्लम बड़ी हुई तो उसके लिए एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। अगर आपको लगता है कि आपको कोई क्वेश्चन की फोटो भेजनी है तो इंस्टाग्राम पे वो फोटो ही भेज दो। इंस्टाग्राम यूज नहीं करते तो फेसबुक मैसेंजर पे भेज दो, ठीक है ना। तो कुछ ना कुछ करो ताकि मैं आपके काम आ सकूं। चलो जी आगे बढ़ते हैं। वेरिएबल और एट्रीब्यूट में डिफरेंस मैंने बता ही दिया था। तो वेरिएबल की definition, variable is the phenomena which is capable of being expressed numerically. ऐसा फिनोमेना जिसको न्यूमेरिकली एक्सप्रेस कर सकते हैं। आपकी इनकम, आपका खर्चा, आपकी सेविंग, आपकी एज, आपकी हाइट, आपका वेट, सब वेरिएबल है। लेकिन एट्रीब्यूट क्या होता है? Attribute is the phenomena which is not capable of being expressed numerically. ऐसी चीजें जिसको न्यूमेरिकली एक्सप्रेस नहीं कर सकते, आपकी खूबसूरती, आपकी ईमानदारी, आपकी इंटेलिजेंसी। इंटेलिजेंट तो हो ना, कमेंट सेक्शन में बताओ इंटेलिजेंट हो या नहीं हो, देखते हैं क्या समझते हैं। फिर अब आ गए चैप्टर में, ये जो चीजें अब करा रहा हूं ना, ये तुम्हारे बुक के अंदर शुरू में दी होती हैं। क्लासिफिकेशन क्या होता है, क्लासिफिकेशन के बेसिस क्या होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है क्लासिफिकेशन की, उसका ऑब्जेक्टिव्स क्या होता है। लेकिन सही समय ये सब चीजें समझने के बाद अब करना है इसको। भाई जो भी हम क्लासिफाई करते हैं डेटा को, तो एक डेटा को आइडियली मतलब अच्छे तरीके से क्लासिफाई करें तो किस किस चीज, कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स, कौन कौन सी फीचर्स उसके अंदर होनी चाहिए, यानी क्लासिफिकेशन किस तरीके की तुम्हारी दिखनी चाहिए। अगर तुम डेटा को क्लासिफाई कर रहे हो तो वो क्लासिफाइड डेटा कैसा दिखना चाहिए, रिक्विजिट्स बोल सकते हो इसको। तो कैसा दिखना चाहिए, तुम्हारी क्लासिफिकेशन बिल्कुल क्लियर और सिंपल होनी चाहिए कि डेटा देखते ही बहुत आसान हो जाए कंपैरिजन करना भी, पढ़ना भी। ये स्टेबल होना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि थोड़ी देर में बदल जाए। स्टेबल मतलब लंबे समय तक कंपैरिजन हो जाए उससे, ऐसा डेटा, ठीक है। शुड बी कॉम्प्रिहेंसिव, कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब होता है डिटेल्ड, थोड़ा डिटेल में होना चाहिए। हाँ, शुड बी फ्लेक्सिबल, मतलब उसमें कुछ चेंजेस अगर आ जाएं तो हम भी उसमें एडिट, एडिटिंग कर दे, मतलब एडिटेबल होना चाहिए, एडिटिंग पॉसिबल होनी चाहिए उसके अंदर, ये बोल सकते हो, ठीक है। Should be suitable to the objectives of the statistical inquiry. Statistical inquiry मतलब जो भी हमारा सर्वे है, जो हमारा टारगेट है, ठीक है, उससे मैच करते हुए होने चाहिए। यानी जो हम डेटा को इकट्ठा करके पता करना चाहते हैं उससे मैचिंग हो जानी चाहिए। जैसे कि टीचर बच्चों के नंबर को बेस बनाते हुए उनकी कैटेगरी को क्लासीफाई करता है, तो उसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि पता लगाए कि कौन से स्टूडेंट टॉपर्स हैं और कौन से डफर्स हैं। तो वो इसी हिसाब से मार्क्स की अलॉट मतलब क्लासिफिकेशन करता है कि कम नंबर वाले डफर, ज़्यादा नंबर वाले टॉपर्स। तो उसका ऑब्जेक्टिव मैच कर रहा है ना, तो आपको भी अपना कुछ ऑब्जेक्टिव तो होता, होना ही चाहिए। और इट शुड बी होमोजीनियस। यार होमोजीनियस का मतलब होता है सिमिलर, यानी अगर आप एक क्लास के बच्चों की हाइट पता करने गए हो तो सिर्फ हाइट का ही डेटा लिखो, हाइट के साथ तुम उसके नंबर मत लिख देना, हाइट और नंबर में कोई कंपैरिजन नहीं हो सकती। तो होमोजीनियस होना चाहिए, सिमिलर, सबकी हाइट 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 तो हाइट की बात होनी चाहिए, सबके नंबर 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 तो सबके नंबर की बात होनी चाहिए। दो चीजों को अलग अलग करके फायदा नहीं, होमोजीनियस का मतलब सिमिलर होता है, ठीक है जी। अगला, हम कौन कौन से ऑब्जेक्टिव्स अचीव करना चाहते हैं चीजों को, डेटा को क्लासीफाई करके। ये लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, बाकी इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे अगली क्लास में। ये क्वेश्चन भी ठीक ठाक है, जरूर देख लो, पॉइंट्स पॉइंट्स लिखे हुए, एक्सप्लेनेशन नहीं। तो पहला हमारा मेन ऑब्जेक्टिव होता है डेटा इजी हो जाए देखने में, पढ़ने में, simplification. Second objective utility. Utility का मतलब किसी ना किसी यूज में तो आए डेटा, कोई भी यूज हो सकता है। डिस्टिंक्टिवनेस हो जाए डेटा की, डिस्टिंक्टिवनेस का मतलब होता है अलग अलग डेटा अलग अलग दिखाई दे कि ये ग्रुप अलग है बच्चों का, ए बी ग्रुप अलग है, सी ग्रुप अलग है, ठीक है, ग्रुपिंग हो जाए अलग से, और फिर हम उसको कंपेयर कर सके कि which one is best, best कौन है, घटिया कौन है, बढ़िया कौन है, कंपैरिजन कर सके और उनके बीच में रिलेशनशिप पता लगे। रिलेशनशिप लाइक ऐसे हर मतलब इसमें तो रिलेशनशिप क्या पता लगता है दो चीजों में, लाइक मैं पता कर रहा हूं कि प्राइस और डिमांड का रिश्ता, तो मैंने देखा जैसे जैसे चीजें महंगी होती हैं प्राइस बढ़ता है, लोग सामान कम खरीद रहे हैं, तो प्राइस और डिमांड में कैसा रिलेशन है, उल्टा, एक चीज बढ़ रही है दूसरी चीज कम हो रही है, इस उल्टे रिलेशन को नेगेटिव रिलेशन बोलते हैं। तो ये डेटा इकट्ठा किया था, पता लगा चीजें महंगी होती है तो लोग कम खरीदते हैं, तो नेगेटिव रिलेशन है। तो ऑब्जेक्टिव क्लासिफिकेशन का एक ये भी होता है कि रिलेशनशिप पता लग जाए क्लासिफिकेशन में, ठीक है ना। और should be attractive and effective. यार अट्रैक्टिव और इफेक्टिव का मतलब यहां पर होता है, मान लो कि यहां से इफेक्टिव का मतलब वेस्ट डेटा ना हो, कंक्लूजन निकाले जा सके उससे, यानी वेस्ट नहीं हो डेटा, डेटा इकट्ठा करके उसको बर्बाद नहीं करना, वेस्ट नहीं हो, ठीक है। अट्रैक्टिव का मतलब वही फिर कि एनकरेज करे तुम्हें कि कुछ ना कुछ वहां से कंक्लूजन निकालना ही हो। इफेक्टिव का मतलब वेस्ट ना हो, ठीक है। अब इस चैप्टर में क्या रह गया भाई, इस चैप्टर में क्वेश्चन आता है कि आपको एक न्यूमेरिकल वैल्यूज दी होगी, उससे सीरीज बनानी है। सीरीज तीन तरीके की हो सकती है बेसिकली, Simple, discrete, continuous, continuous में और ज्यादा क्लासिफिकेशन है। तो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट तो इस चैप्टर का रह गया है, तो वो अगले लेक्चर में आएगा जहां से न्यूमेरिकल क्वेश्चन बन सकता है। ये सब चीजें बेसिक थी जो आज की क्लास में कराई है। तो दोस्तों अगले लेक्चर का जरूर वेट करना, उस लेक्चर में पूरा चैप्टर खत्म कर दूंगा। तो आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।